हाई फ्रेंड्स स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आज की वीडियो का थमनेल देखके आप समझी गए होंगे कि आज का वीडियो किस टॉपिक पे होने वाला है जी हाँ दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ स्विश्ट टेंट्स की राजा माहराजाओं के जमाने में इन टेंट्स का उपयोग शिकार युद्ध आदी में किया जाता था वक्त के साथ इन में बहुत सी सुईधाएं जुड़ती गई और वर्तमान सवरूप आपके सामने है वर्तमान में शादी समारोह आदी में इनका उपयोग बड़ी ही शान से किया जाता है मैं अभी जमाइबान इस्तित जमाइन नेचर इस्टे रिसोर्ट पर हूँ जहां यहें टेंट परियाटकों को इस्टे के लिए उपलब करवाये जाते हैं और यहें परियाटकों की पहली पसंद बन चुके हैं तो आईए इस वीडियो के माद्यम से आपको भी बताते हैं कि इन टेंट में क्या-क्या सुजदाएं उपलब करवाये जाती है टेंट में एंटर होते ही सबसे पहले तो यह खूब तूरत सित दरवाजी अपने पुराने घरों के दरवाजों की याद दिला देते हैं और साथ ही यहां बाहर के प्राकर्तिक नजारों का अनंद लेने के लिए बैठने के लिए दो फूच्छुरत से मुड़े दिये हैं जहां पर बैठ के आप यहां के प्राकर्तिक नजारों का अनंद ले सकते हैं आईए अब चलते हैं अंदर की ओर इस स्विश टेंट को एक कपल की जुरूरतों को ध्यान में रखते वे डिजाइन किया गया है इसमें एक बड़ा सा बेड और लकडी का बॉक्स उपलब्द कराया गया है जिसे आप लगेज रेक के रूप में भी काम में ले सकते हैं साथ ही आपकी जुरूरतों को ध्यान में रखते वे इस बॉक्स के अंदर एक्स्ट्रा डूइट वगरे भी उपलब्द कराया गया है इसमें आप अपना कुछ सामान भी रख सकते हैं इसके अलावा यहां एक टेबल आपको और उपलब्द करवाई गयी है जिसमें आपकी जुरूरतों का पूरा ध्यान रखा गया है सर्दियों को ध्यान में रखते वे आपके लिए यहां हीटर तो गर्मियों के लिए आपको फ्रीज मुहया कराया जाता है साथ ही आप पंखा देखी रहे हैं साथ ही आपकी जुरूरतों को ध्यान में रखते वे यहां कप, गलास और टी केटल भी उपलब्द करवाई गयी है और यहां एक लकड़ी का छोटा सा बॉक्स है जिसके अंदर आपको सुगर पाउच, सुगर पाउच, टी पाउच, कौफी पाउच और इन बॉटल्स में आप अपने लिए गरम पानी और ठंडा पानी भी रख सकते हैं सरदियों में आपके लिए हीटर तो साथ ही गर्मियों में आपके लिए यहां पे ऐसी की व्यावस्ता भी है पूल फेसिंग इस टेंड में आप अपने बेट पे लेटे लेटे या बेटे बेटे भी इस खिड़की के दुआरा बाहर के नजारों का आनन्द भी ले सकते हैं यह तो हो गई इस रूम में मिलने वाली स्विधाओं की बाद लेकिन जब भी हम किसी होटल आदी में जाते हैं तो सबसे महत्मून होता है हमारे लिए वहां का बात रूम तो आईए यहां का बात रूम भी देख लेते हैं यहां का बात रूम किसी फाइव इस्टार के होटल के बात रूम से कम नहीं है यहां भी आपकी जरूरतों का पूरा ध्यान रखा गया है और साथ ही सर्दियों में यहां गिजर की व्यावस्ता भी है साफ सफाई का भी इस टेंट में पूरा ध्यान रखा गया है आपको कोना कोना यहां साफ सुत्रा मिलेगा आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगले वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहां इसकी यह खुश्चूरत मचान टेंट इन मचान टेंट में और भी बहुत सी सुधाएं दी गई है जिनके बारे में मैं बताऊँगा आपको नेक्ट वीडियो में